हेलो गाइस, मैं हूं कुमार और आप देख रहे हैं Zcreator और स्वागत है आपका इस थर्ड पार्ट के इस ट्यूटोरियल में, इस Sergeant मॉडल के ट्यूटोरियल में। तो इस बार हम देखने वाले हैं कि कैसे मैंने इस मॉडल को Subtance Painter पर मैंने लेके गया हूं। तो चलिए देखते हैं एग्जैक्टली ये सब आप कलर देख रहे हो, ये एक्चुअली एक एक यूवी आइलैंड है, ठीक है। तो इसका एक यूवी आइलैंड है इस तरीके से, ठीक है। तो ये एक है, ये कलर का एक है, एंड then, uh, इन कपड़ों का भी है एक यूवी आइलैंड। शायद से मैं इसको हाइड कर देता हूँ। तो ये है, इस रेड कलर का भी एक you know UV है इस तरीके से, और इसका भी है ऑरेंज कलर का, और इसका पूरा एक है, ठीक है। तो ऐसे कर करके मैंने, uh, हर एक जो कलर आपको दिख रहा है अलग-अलग, वो हर एक के यूवी आइलैंड है मेरे पास। और ये सब लाइक वन टू वन रेशियो में ही है। जैसे ये शूज़ का भी, अ, you know left shoes और राइट शूज़ का भी है, और पूरे गन का मैंने एक में ही रखा है। अगर आप यूवी देखोगे तो, तो मैं दोबारा सिलेक्ट करता हूँ तो आप देख सकते हो इसकी यूवी, ठीक है। और यहाँ से मैंने, आप देख सकते हो इसका भी रीनेमिंग मैंने शायद से करा है। यहाँ पे फेस है, hands, left shoes, right shoes, ऐसे वगैरह मैंने करके रखा है। फर के राइफल का ग्रुप है जिसमें राइफल है, और you know table का ग्रुप है। और हमेशा ध्यान रखिए जब भी आप, अ, मटीरियल डालते हो, मैंने यहाँ से मटीरियल मैनेजर से you know use करके डाला है। अगर आपने, आपको नहीं पता है कि मटीरियल मैनेजर कैसे यूज़ करते हैं, मैंने इसके ऊपर एक ट्यूटोरियल भी बनाया था, अ, जो आई थिंक, हम्म, स्क्रिप्ट्स के ऊपर था, जो कैसे ये स्क्रिप्ट्स आप इंस्टॉल कर सकते हैं। शायद से वो लिंक, अ, डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूँगा, तो आप चेकआउट कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे काफ़ी आसान है मटीरियल बनाना, जस्ट आपको प्री-, इस प्रीसेट्स पे क्लिक करना है एंड then वो मटीरियल यहाँ पर आ जाएगा। एंड then आप यहाँ से भी रीनेमिंग कर, कर सकते हो, you know यहाँ पे क्लिक करके, एंड then यहाँ पर आप रीनेमिंग कर सकते हो, ठीक है। या फिर आप यहाँ से भी रीनेमिंग कर सकते हो शायद से, I don't know, यहाँ पर होता है डबल क्लिक करके, नो, यहाँ पर है, यहाँ पर है। तो जैसे आप यहाँ पर, आप यहाँ से भी रीनेमिंग कर सकते हो। तो काफ़ी सारे ऑप्शंस है, आप यहाँ से भी कुछ है ना काफ़ी कुछ कर सकते हो। और मेन चीज़ मैंने जो कह रहा था वो है नेमिंग, प्रॉपरली नेमिंग। तो जो नेम आप इस यहाँ पर दोगे माया में, वैसे ही Subtance Painter में भी वही नाम आएगा। जैसे ये हेड एसेसरीज है, ये क्लॉथ है, you know ये बेल्ट है, ठीक है। तो कलर कोई मैटर नहीं करता है अभी फ़िलहाल के लिए इसमें, ये जस्ट, अ, दिखाने के लिए है कि कैसे मैंने अलग-अलग यूवी आइलैंड रखे हैं। जैसे ये एक यूवी आइलैंड है, इसका एक यूवी आइलैंड है, लेफ्ट शूज़ का है, राइट शूज़ का है, इस तरीके से हैंड्स का है, ठीक है, चेस्ट प्लेट का है, फेस का है, सॉरी हेलमेट का है, ठीक है। तो मैं आगे बताऊंगा कि कैसे मैंने Subtance Painter में you know इसको पेंट किया, लेकिन इसके पहले मैं आपको ये बताऊंगा कि कैसे इसको एक्सपोर्ट करते हैं Subtance Painter के लिए। तो काफ़ी आसान है, जस्ट इसको आपको सिलेक्ट करना है। हालांकि मैं सब कुछ तो नहीं लेके जा सकता, जैसे इसको मैं अलग ही you know पेंट करूँगा तो इसके लिए अलग यू नो एक्सपोर्ट करूँगा, ये अलग एक्सपोर्ट करूँगा। और ये जो टेबल है, जो यू नो ये ग्राउंड है, ये अलग है। और ये कुछ मेगा स्कैन के मैंने कुछ मॉडल्स डाउनलोड किए, तो वो मैंने पर्टिकुलरली ज़्यादातर मैं ऐसे ही यूज़ करता हूँ। अगर मुझे कुछ इस तरीके से ग्रास वास बनाना है बहुत जल्दी तो मैं मैं, मैं मेगा स्कैन यूज़ करता हूँ। तो एक बार आपने यू नो ये जस्ट सिलेक्ट करना है जस्ट आपको इस ग्रुप को, एंड then file export करना है आपको एफ बी एक्स फॉर्मेट में, ठीक है। तो सिंपल है, लाइक फाइल आपको लाइक सिलेक्ट करना है कौन सा मॉडल चाहिए and then file export selection. तो जैसे ही ये यू नो मटीरियल है वैसे ही टेक्सचर सेट जो है हमारा Subtance Painter भी लेगा, ठीक है। तो अब हम जाते हैं Subtance Painter में। सो गाइज हम आ गए हैं Subtance Painter में। तो ऑलरेडी ये मॉडल कंप्लीट है, तो मैं आपको एक एक करके बताऊंगा, यू नो नीचे से जाके फॉर एग्जांपल इस वाटर बॉटल से आपको यहाँ पे क्या करना है, जस्ट फाइल में आना है, न्यू करना है और फिर कौन सा रेजोल्यूशन चाहिए डॉक्यूमेंट। पहले तो आप ऊपर देख लीजिए यहाँ पर P B R metallic roughness होना चाहिए, ठीक है। और फिर आपको फाइल सिलेक्ट करना है जहाँ से आपका मॉडल होगा, ठीक है। उसके बाद आप यहाँ पे रेजोल्यूशन सिलेक्ट कर सकते हो, क्या रेजोल्यूशन का डॉक्यूमेंट हमें चाहिए। तो जनरली हम 2048 ये काफ़ी बेटर होता है देखने के लिए, ठीक है। एंड then just आपको यहाँ पे इंपोर्ट करके यू नो यहाँ पे सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे ओके का ऑप्शन दिखाई देगा, जस्ट आपको यहाँ पर ओके करना है। हमारे पास कोई यूडीएम नहीं है तो यूवी टाइल वर्कफ्लो हम यू नो नहीं यूज़ करने वाले हैं यहाँ पे, ठीक है। और यहाँ पे कुछ ऑप्शन है, ठीक है। तो ये हो जाने के बाद आपका मॉडल जो है इंपोर्ट हो जाएगा Subtance Painter में। तो हम यहाँ पर देखेंगे तो मैं कुछ इसको मैं आइसोलेट कर देता हूँ ताकि आपको दिखाई दे एग्जैक्टली है क्या ये, ठीक है। तो मैं एक एक लेयर की तरफ जाता हूँ, क्या तो ये ऐसा बेसिक है और इसको मैंने लाइक Zbrush में स्कल्प किया था, आपने देखा होगा। अगर आ, मैं Zbrush में आता हूँ तो इसको मैं ऑल कर देता हूँ, ठीक है। तो अगर मैं इसको सिलेक्ट करता हूँ तो ये डिटेल जो है मैंने यहाँ से एक्सपोर्ट करा है, ठीक है। एंड then यहाँ पर आके मैंने उसे बेक कर दिया है। या आप एक ऐसे भी कर सकते हो, जैसे अगर आप अगर इसके अंदर यूवी है, आई थिंक यहाँ पे यूवी है, तो ये यू नो इसको मैं सोलो कर देता हूँ और देखते हैं अगर इसमें यूवी है तो ऑफ कोर्स मैं यहाँ यहीं से जो है नॉर्मल मैप I think mesh has layers, मैं इसको बेक कर देता हूँ अभी के लिए। मैं इसको छः डिवीजन लेता हूँ, बेक ऑल कर देता हूँ, ठीक है। फिर लो सब डिवीजन लेवल, ये चीज़ देखने के लिए कि यूवी है या नहीं है इसमें, तो ऑफकोर्स है, इसमें यूवी है, तो इसको मैं अनमॉर्फ कर दूंगा, ठीक है। तो अगर आपके मॉडल में यूवी है और आपने इसको you know division करने के बाद स्कल्प्ट किया है, तो आप यहाँ से भी एक्सपोर्ट कर सकते हो नॉर्मल मैप। तो नॉर्मल मैप काफ़ी काफ़ी you know easy है यहाँ पर निकालना। मैं जी प्लगइन को इधर ले लेता हूँ, click, just use you know normal map, कहाँ गया, sorry, multi map exporter and then normal map. Display map, displacement map की कोई ज़रूरत नहीं है, तो उसके हम ऑप्शंस में आ सकते हैं। मैंने आई गेस नॉर्मल मैप के you know tutorial में भी बताया कि आपको यहाँ पे टेंजेंट और एस नॉर्मल सिलेक्ट करना है। मेक श्योर आपका फ्लिप वी रहे, ठीक है। क्या रेजोल्यूशन चाहिए हमें, यहाँ पे फोर के चाहिए रेजोल्यूशन, तो फोर के सिलेक्ट करना है and then tangents you know S normals, and then आपको यहाँ पे करना है क्रिएट ऑल मैप्स, ठीक है। तो जैसे आप क्रिएट ऑल मैप्स करोगे तो आपका मैप नॉर्मल मैप एक्सट्रैक्ट होगा और फिर हम Subtance Painter में आएंगे और यहाँ पर हम you know यहाँ पर हम uh, वो जो Zbrush का नॉर्मल मैप है इसको हम ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे एंड then उसको टेक्सचर सेट करने के बाद हम बेक मैश मैप्स में उसमें you know यहाँ पर आपको प्रोजेक्ट में दिखाई देगा शायद से, आपको जस्ट वो नॉर्मल मैप को आप जस्ट ड्रैग एंड ड्रॉप करना होगा, ठीक है। तो ये आप देख सकते हो वाटर बॉटल जियो, तो ये Zbrush का है, ठीक है। अगर एक बार आपका you know normal map bake, you know sorry not bake, I mean to say map आ गया Zbrush का, आप यहाँ से बेक कर सकते हो। uh, आपको जस्ट यहाँ पे क्लिक करना है बेक, क्योंकि आपके पास नॉर्मल मैप है तो नॉर्मल मैप को सिलेक्ट नहीं करना है you know तो लेकिन जो जो चीज़ चाहिए जैसे वर्ल्ड स्पेस है, आईडी की ज़रूरत नहीं क्योंकि यहाँ पे कुछ स्पेसिफिक नहीं है, मैं विदाउट आईडी का भी हम मैं यहाँ पे कर सकता हूँ। और थिकनेस भी कोई ज़रूरत नहीं है, हम यहाँ पे बेक कर सकते हैं। I think यहाँ पे मैंने थिकनेस बेक किया है नहीं। और आपको रेजोल्यूशन देखना है कौन से रेजोल्यूशन में चाहिए आपको, ठीक है। और दैट्स इट. आपको जस्ट और एक चीज़ करना है जो है वो है use low poly as high poly mesh, यानी ये जो लो पॉली है वही चीज़ हमें as a high poly you know read करना है। तो सब कुछ जो है ये बेक हो जाएगा यहाँ पर। अगर आप, मैं इसको कैंसिल कर देता हूँ, अगर आपने बेक सिलेक्टेड कर दिया तो जो सिलेक्टेड है वो बेक हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे ध्यान रखने वाली बात है, सिलेक्शन में आप आओगे, सॉरी यहाँ पे होता है, आप देख सकते हो सिलेक्शन में आने के बाद यहाँ पे बैज लिखा हुआ है, ठीक है। तो आपको वाटर बॉटल सिलेक्ट करना है, कौन सा मैप, जनरली ये सब कुछ सिलेक्टेड रहता है, आप यहाँ से नन भी कर सकते हो, डीसेलेक्ट ऑल टेक्सचर सेट्स, और फिर सिर्फ वाटर बॉटल सिलेक्ट करके आप यहाँ पे बेक कर सकते हो। तो जितना भी सिलेक्टेड है ऑप्शंस वही चीज़ आप you know bake कर सकते हो। तो इस केस में मैं मुझे सिर्फ वाटर बॉटल बेक करना है, तो मैं सिर्फ वाटर बॉटल के you know box को चेक मार्क कर देता हूँ एंड then वो आप बेक कर सकते हो यहाँ से, ठीक है। एक बार बेक होने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हो you know B press करके तो ये है थिकनेस मैप। तो थिकनेस मैप मैंने बनाया है, ये Zbrush का नॉर्मल मैप है, ठीक है, ये वर्ल्ड स्पेस नॉर्मल मैप है, ये आईडी मैप तो नहीं है, ये एम्बिएंट ऑक्लूजन आप देख सकते हो कैसे एम्बिएंट ऑक्लूजन आया है। आप देख सकते हो यहाँ पे डार्क इसलिए आया क्योंकि ये मॉडल है, इससे you know close है, इसलिए यहाँ पे इस तरीके का आपको दिखाई दे रहा है। तो मैं और एक बार भी, ये कर्वेचर मैप है और ये पोजीशन मैप है, ठीक है। तो इस तरीके का मैप हम यूज़ कर सकते हैं। तो देखते हैं क्या क्या मैंने पहले यूज़ किया। मैंने पहले प्लास्टिक ग्लॉस यूज़ किया है, पता नहीं मैंने ब्लैक यूज़ किया है। जस्ट you know जैसे जैसे हम करते जाते हैं वैसे वैसे चीज़ें आनी शुरू होती है। जो इसके लिए मैंने रेफरेंस जो मैंने यूज़ किया था, मैं एक बार देख लेता हूँ मेरे यहाँ पर। तो यहाँ पर मैंने ये वाला रेफरेंस लिया था और आप देखोगे यहाँ पे I don't know plastic gloss क्यों लिया था, आई थिंक कुछ चीज़ों के लिए मैंने लिया था, I don't know, let's see. मैंने वॉलनट जो है ये आई गेस आपको वुड वॉलनट आपको मटीरियल में आपको मिल जाएगा। आई थिंक यहाँ पे आप टाइप भी कर सकते हो वुड, तो ये वुड वॉलनट का एक मटीरियल है, आप देख सकते हो। इसको मैंने जस्ट ड्रैग एंड ड्रॉप कर दिया है, तो वो ऑलरेडी एक में ही आ गया। सिर्फ मुझे अगर इसमें चाहिए तो मैं सबको अनहाइड करता हूँ and then you know right click black mask, ठीक है। और मैं फोर प्रेस करता हूँ ताकि मेरा you know mesh select हो जाए, और जस्ट मैं यहाँ पे सिलेक्ट कर देता हूँ यूवी के अकॉर्डिंग, या फिर मैं ऑब्जेक्ट के अकॉर्डिंग भी सिलेक्ट कर सकता हूँ इसको। और मैं वन प्रेस करता हूँ तो आप देख सकते हो यहाँ पे इस तरीके का जो है आया है। तो इसको मैंने थोड़ा सा चेंजेस कर दिया था, आई थिंक इसको मैं डिलीट कर देता हूँ, ठीक है। और इस पर मैंने आई थिंक कुछ और भी you know would fibres वगैरह डाले हैं इस तरीके का। And then leather, I think ये लेदर ये पार्ट वाला है, ठीक है। और फिर नेक्स्ट है फैब्रिक, कैसा फैब्रिक होगा, एंड देन उसमें थोड़ा सा डर्ट, ठीक है। तो डर्ट ऑप्शन, ऐसा कुछ ऑप्शन होता है, पहले ये है, एंड देन मैंने कुछ मास्क एडिटर डाले हैं यहाँ पे, एंड देन है यहाँ पे damaged, gold damage, I don't know, यहाँ पे मैंने कुछ गोल्डन कुछ बनाया, कुछ स्टिचेस बनाए थे मैंने यहाँ पे। और ऐसे ही you know मैंने यहाँ पे स्कल्प किया। आई डोंट नो गोल्ड क्यों नहीं दिख रहा है यहाँ पे। ये जो पार्ट है ये गोल्डन पार्ट है, ये गोल्डन क्यों नहीं दिख रहा है? आई थिंक गोल्ड डैमेज्ड, तो लेकिन आप रेंडर में आप देखोगे तो ऐसा कुछ है नहीं। लेकिन एक्चुअली मैंने ये, ये फ़ाइल को दोबारा ओपन किया और फिर मैंने चेक किया तो वो जो है गोल्ड कलर का आउटपुट जो है यहाँ पर आपको दिखाई देगा, ठीक है। और नेक्स्ट जाते हैं राइट शूज़ और लेफ़्ट शूज़ एक ही जैसे ही है, ठीक है। तो राइट शूज़ का कुछ देखते हैं, कुछ यहाँ पे मैंने डिटेल्स किए थे, कुछ मैंने बेसिक मटेरियल्स यहाँ से लेदर के निकाले। तो आई गेस यहाँ पे ये कुछ मैंने डर्ट का मैंने टेक्सचर डाला हुआ है, ठीक है। तो एक एक करके देखते हैं। एग्जैक्टली लेस फैब्रिक, ये ये जो मैप है ये जनरली वैसे ही है। मैंने Zbrush से जो है इसका नॉर्मल मैप निकाला, ठीक है। आप ये स्कल्प्ट Zbrush में देख सकते हो, ठीक है। और अगर मैं आपको बताऊं तो यहाँ पर होंगे वो डिटेल्स, तो इसी डिटेल्स को, क्योंकि ये यहाँ पे टोपोलॉजी भी है मेरे पास, और you know मैं इसको एक दिखा देता हूँ आपको यहाँ पे लेफ़्ट शूज़ वाला, ठीक है। तो ये टोपोलॉजी है इसकी, ठीक है। तो मेरे पास टोपोलॉजी है और इसकी यूवी भी है, प्लस इसके ऊपर मेरे पास डिटेल भी है। तो यही डिटेल का मैंने यूज़ किया है यहाँ से, मतलब वही है चीज़। नॉर्मल मैप एक्सपोर्ट करने के बाद हम Subtance Painter में उसके नॉर्मल मैप में you know bake mesh maps में नॉर्मल इंपोर्ट करेंगे, एंड then बाकी के मैप्स जो है हम बेक uh, करेंगे, ठीक है। तो वैसे ही रखा है मैंने जनरली हर एक मॉडल के लिए। uh, तो ये है, और ये शायद सी इसका कुछ इस तरीके से है। तो ये कुछ मैंने sole base colour, I think मैंने यहाँ पे कुछ लेदरी मटेरियल लिया था, ठीक है। इसका मैंने नेम चेंज किया है, अब मुझे पता नहीं, लाइक यहाँ पे आप सर्च कर सकते हो L E A T H E R leather. यहाँ पे वो काफ़ी अच्छे सारे लेदर है, और मटेरियल में भी मिलेंगे आपको, स्मार्ट मटेरियल में भी मिलेंगे। अगर आप स्मार्ट मटेरियल में L E A T H E R leather search करोगे तो आपको यहाँ पर भी मिल जाएंगे। आप देख सकते हो, मैं एक एग्जांपल बता देता हूँ। यहाँ पे आप ड्रैग एंड ड्रॉप करोगे तो यहाँ पे आपको एक बेसिक you know मिल जाएगा। यहाँ पे आप इसको सबको मैं ऑफ कर देता हूँ, एंड then इसके यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे आप इसके कलर भी चेंज कर सकते हो। अगर आपको ये कलर नहीं चाहिए, कोई अलग कलर चाहिए तो यहाँ से आप डार्क रख सकते हो इस तरीके से। और ऑप्शंस में आके आप you know देख सकते हो। ये जनरली कोई टेक्सचरिंग का ट्यूटोरियल नहीं है, तो लाइक मैं आपको एक जनरल आइडिया दे रहा हूँ इस ट्यूटोरियल में।
तो आप अपने हिसाब से भी लाइक कर सकते हो अगर आप ऐसे कुछ प्रोजेक्ट बना रहे होंगे तो। तो various types of you know dirt मैंने यहाँ पे डालने की कोशिश की है, ठीक है। सेम विथ राइट शूज़ भी वही है, ठीक है। और पैंट के लिए भी लाइक लाइक ऑलमोस्ट सारी चीज़ों के लिए सेम ही है। जैसे आप देखोगे मैंने यहाँ पे जो डर्ट है ये मैंने पेंट किया है, पैंट आप देख सकते हो, ठीक है, इस तरीके का है कुछ। और अगर आप इसकी यूवी भी देखोगे सेम लाइक जैसे माया में थी, जैसे यूवी वैसे ही यूवी यहाँ पर भी है, ठीक है। तो F2 प्रेस करता हूँ थ्री डी मोड में आने के लिए। और ये जो ब्लैक दिख रहा है ये एक्चुअली एम्बिएंट ऑक्लूजन बेक हुआ है, तो लाइक उसकी वो शेडो जनरेट होगी, राइट। लेकिन अगर आप सी प्रेस करते हो कलर के लिए तो आप देख सकते हो कैसे कलर मैप है इसका, ठीक है, कैसे हाइट मैप है, कैसे रफनेस है, कैसे नॉर्मल है, देख सकते हो यहाँ पे आपको नॉर्मल दिखाई देगा, ठीक है। और मैं एम प्रेस करता हूँ मटेरियल मोड में आने के लिए, तो आप देख सकते हो बेसिक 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 सारी चीज़ें हैं। मैंने यहाँ पे लाइक फैब्रिक लेनिन वॉन, शायद से पता नहीं लाइक फैब्रिक होगा यहाँ पे कोई फैब्रिक, शायद ये लेनिन का होगा, आप देख सकते हो यहाँ पे। हाँ ये हो सकता है क्रीज, शायद से वॉन है, तो आई थिंक ये मैंने यूज़ किया है, ठीक है। मैं आपको एक you know basic बता देता हूँ, तो मैं इसको ऑफ कर दूंगा, इसको मैं ड्रैग एंड ड्रॉप कर देता हूँ दोबारा। तो मान लेते हैं ये है, यही मैंने यूज़ किया, जस्ट इसका मैंने कलर चेंज कर दिया है यहाँ पे आके। फैब्रिक क्रीज आप देख सकते हो यहाँ पे प्रॉपर्टीज़ में आके, सॉरी यहाँ पर नहीं है, बेस कलर में आके हम यहाँ पे कलर चेंज कर सकते हैं, जो भी कलर चाहिए आपको। फॉर एग्जांपल इस ट्यूटोरियल के लिए समझो हम रेड कर देते हैं, ठीक है। और हम देखेंगे कौन से कलर में और वो you know base colour आ रहा है। ये फैब्रिक बेस है, फैब्रिक पैटर्न है और फैब्रिक आई थिंक ये डिटेल्ड वर्जन है। तो ये ऐसे ऑन ऑफ करके देखता हूँ मैं कौन सा कलर you know better रहेगा। आई मीन रेड ही कलर लेना है। फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैं, यहाँ पे कलर मैप नहीं है तो फाइबर पैटर्न्स में होगा शायद से कलर। तो यहाँ पे आप कलर you know ऐसे चेंज कर सकते हो इस तरीके से। लेट्स सी और कुछ है यहाँ पे कलर है, यस। तो लाइक हाइट में भी हम लाइक कलर यूज़ कर सकते हैं अगर है तो ना। और आप देख सकते हो ये जो है Texturing ओवरऑल लिया, आप यहाँ पे एडिट भी कर सकते हो, राइट। यहाँ पे हम कलर चेंज कर सकते हैं थोड़ा इसको, लेकिन ये कलर नहीं चाहिए मुझे, फोल्ड्स चाहिए, लेकिन ये डिटेल तो है ही, तो इसलिए आई गेस ये शेडिंग ले रहा है। आई थिंक ऊपर के कलर उसको ड्राइव कर रहे रहेंगे, ठीक है। तो ऐस, इसी तरह से मैंने लाइक इसे भी बनाया है, ठीक है। एंड देन इसको मैं डिलीट कर देता हूँ। आई डोंट नो ये वर्क क्यों नहीं कर रहा, आई थिंक हाँ। फिर मैंने एक पैटर्न बनाया है यहाँ पे, जो मैंने जस्ट एक फिल लेयर लेके एंड देन उसकी थोड़ी सी रफनेस यू नो वैसे रख के आप देख सकते हो ये है रफनेस उसकी। तो जो वाइट है इतना शाइन नहीं करेगा, लेकिन ये जो साइड वाला है थोड़ा हल्का बहुत शाइन करेगा। आप देख सकते हो अगर मैं थोड़ा सा मूव करूँगा तो लाइक स्लाइटली वो शाइन करेगा। एंड देन यहाँ पे डर्ट का एक ऑप्शन है और सेकेंड डर्ट। तो सेम विथ लेफ्ट शूज़ है हमारे पास, हेड एसेसरीज़ है। हेड एसेसरीज़ में यहाँ पे मैंने कुछ ट्रिक्स यूज़ किए हैं। आप देख सकते हो मैंने यहाँ पे बहुत सारे फोल्डर्स बनाए हुए हैं। अगर मैं आपको दिखाऊं एक एक करके तो ऐसे कुछ दिखेगा ये। तो स्टार्टिंग में ये, अच्छा ये एक फोल्डर है, तो ये ग्लास के लिए सिर्फ मैंने बनाया था, ठीक है। और ये वाला मैंने, ये जो कलर है आप देख रहे हो, ये चीज़ मैंने एक सब्सटेंस सोर्स से मैंने एक लिया था। एक मिनट में आपको बताता हूँ नेट पे। सॉरी, सब्सटेंस सोर्स नहीं, सब्सटेंस शेयर। आप देख सकते हो यहाँ पे है ये, मैंने यहाँ पे सर्च किया है इरडेंसेंस, पता नहीं इसे कैसे प्रोनाउंस करते हैं, बट ये मैंने कुछ फ़िल्टर मैंने यू नो डाउनलोड किए, ये फ्री में होते हैं और ऐसा कुछ इफ़ेक्ट मुझे देना था। आप इसकी वीडियो भी देख सकते हो और काफ़ी अच्छा फ़िल्टर है ये। तो इसी फ़िल्टर का मैंने यूज़ किया इस, इस प्रोजेक्ट में भी। तो ये ऐसा कुछ मुझे लेकिन ग्लॉसी चाहिए था ये, बल्कि ये मेटलिक है, लेकिन आप इसका वीडियो भी देख सकते हो कैसे इसको यूज़ किया जाता है बहुत अच्छी तरीके से, ठीक है। तो यही चीज़ मैंने यहाँ इस, इसके ग्लास में भी करी। एंड देन वही है कि रफनेस उसकी कैसी होगी, तो पहले कुछ इस तरीके से दिखाई हमें देगा, लेकिन मैंने एक यू नो एक नॉर्मल फिल लेयर लेके उसकी सिर्फ रफनेस को ऑन करके बाद में मैंने कुछ यहाँ पे I think grunge maps use किए और मुझे पता नहीं लाइक ग्रंज फिंगरप्रिंट्स डस्टी आप देख सकते हो यहाँ पे लिखा हुआ है। तो कुछ इस तरीके का मैंने यूज़ किया और अगर आप इसका रिज़ल्ट देखोगे तो कुछ इस तरीके से आता है, ठीक है। और धीरे धीरे फिर बाद में गैस मास्क, तो यहाँ पे भी मटेरियल डिफ्रेंशिएट आप देख सकते हो, मटेरियल लाइक कुछ मेटल है कुछ रबरी है इस तरीके का। एंड then हेलमेट, हेलमेट में भी काफ़ी लाइक पेंटिंग करने के लिए यहाँ पे अच्छा है। आप देख सकते हो कितना लो पॉली है, लेकिन मुझे पता है यहाँ पे हम लाइक यू नो मार्मोसेट में लेकर जाके हम इसको लाइक अच्छी डिवीजन दे सकते हैं। और तो यहाँ पर भी काफ़ी सेम है। और अगर आप देखोगे कुछ हेलमेट में तो पहले मैंने कुछ फैब्रिक बैम्बू आई थिंक बनाया है। आई थिंक ये गैस मास्क का ही मैंने यू नो मटीरियल इसमें ही डाल दिया है, ठीक है। उसके बाद ये ये फैब्रिक बैम्बू करके होगा शायद से मटेरियल में या स्मार्ट मटेरियल में, ठीक है। और फिर उसके बाद स्टिचेस मैंने कुछ यूज़ किए एंड देन उसके ऊपर कुछ डर्ट और फिर एक कुछ हैंड पेंटेड डर्ट, ठीक है। तो इस तरीके के मैंने मटेरियल बनाए, ठीक है। सेम विथ क्लॉथ भी, अगर मैं क्लॉथ को सिलेक्ट करता हूँ तो आप देखोगे इस तरीके का कुछ क्लॉथ है और रेजोल्यूशन भी आप देख सकते हो काफ़ी अच्छा है। लेकिन अभी टू के में दिख नहीं रहा है, लेकिन अगर आप यहाँ से एक्सपोर्ट करते हो फोर के में तो काफ़ी अच्छा रेजोल्यूशन दिखाई देगा, ठीक है। तो आप देख सकते हो इसको मैंने अलग कलर दे दिया है, इसको मैंने एक बम्प मैप जैसा यू नो दिया हुआ है। यहाँ पे कुछ डर्ट मैंने डाला हुआ है क्योंकि मुझे डर्ट दिखाना था हल्का सा, क्योंकि आप पूरा मॉडल देखोगे तो नीचे से ज़्यादा डर्ट है और फिर हल्का हल्का यहाँ पे डर्ट है कुछ जगह पे, लाइक यू नो उसके आर्मर पे भी डर्ट लगा हुआ है इस तरीके से। एंड देन आई थिंक ये आप देख सकते हो इस तरीके का कुछ पेंट मैंने किया है दोनों जगह पे। यहाँ पे मैं सिमेट्री का ऑप्शन यूज़ कर सकता हूँ, जैसे यहाँ पर है सिमेट्री का ऑप्शन, आई थिंक कहाँ गया, आई थिंक यहाँ पर है, आ, नहीं हमें ब्रश मोड पे आना होगा उसके लिए। तो जैसे ये कलर है, लाइक आप यहाँ पे देख सकते हो सिमेट्री ऑप्शन आता है जैसे आप ब्रश मोड पर आते हो तो, ठीक है। तो सेम मैंने इसमें भी करा है, इसको ऑन कर देता हूँ और इसकी हाइट मैंने बढ़ाई है। आप देख सकते हो अगर मैं इसकी हाइट कम कर दूँगा तो यहाँ पे होगा उसकी हाइट, आप देख सकते हो इसकी ये अंदर की तरफ जा रहा है अभी क्योंकि मैंने इसको माइनस में लिया है, और ये ऊपर की तरफ जा रहा है अगर मैं इसको यहाँ से बढ़ाता हूँ तो। और फिर वही है कि पेंट तो है ही ऑलरेडी हमारे पास, जस्ट उसकी हाइट हमें बढ़ानी है। और फिर हम देख सकते हैं उसकी नॉर्मल मैप में भी उसकी डिफ्रेंशिएट दिखाई देगी अगर हम यहाँ से हाइट उसकी बढ़ाते या घटाते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से लाइक मैंने इसको, इसको अंडू कर देता हूँ और और सेम विथ लाइक हैंड को, ये जो हैंड है मैंने डायरेक्ट Zbrush में ही पेंट किया था विथ पॉली पेंट। हम को-, कोई भी यू नो इसको मैंने डिवाइड करके एंड देन पेंट कर दिया था मैप। आप देख सकते हो इसके हेड में भी अगर आप देखोगे तो सोलो कर देता हूँ मैं, तो इस तरीके का कुछ पेंट किया था मैंने। और बाकी का वही है कि यू नो मटीरियल और शेडर लेके मैंने, अ, मा-, यू नो Subtance Painter में आप देख सकते हो कितना अच्छा उसका रिजल्ट आ रहा है, राइट। ठीक है, क्योंकि मुझे यहाँ पे कुछ दिखाना ही नहीं है। अगर, अ, आप देखोगे यहाँ पे भी तो ये कुछ <laughs> इस तरीके का दिखाई देगा आपको। तो ये पॉली पेंट है, सिंपली मैंने यहाँ पे पॉली पेंट किया है एक मैप लेके इंटरनेट से। और आप यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे ये वाला आई थिंक ये वाला या कोई एक मैंने लिया था, आई थिंक ये वाला लिया है मैंने। इसको मैंने एज अ टेक्सचरिंग पॉइंट लिया था, जैसे हम करते हैं, अ, फाइल में इंपोर्ट, तो मैंने यहाँ पे इंपोर्ट कर दिया mesh, sorry, texture, and then इसको हम क्लिक करके प्लस माइनस में आके एंड देन इसको मैं लाइक स्ट्रेट रख के थोड़ा सा नाक वाक को लाइक यू नो थोड़ी ओपेसिटी कम करके, क्योंकि मुझे पता है कि मुझे फ्रंट का कुछ दिखाना है नहीं, तो लाइक मैं थोड़ा सा टाइम सेविंग कर रहा था। And then just paint brush लेके हम जस्ट लाइक पेंट कर सकते हैं। यहाँ पे सिमेट्री मैं ऑफ कर दूंगा ताकि यू नो पेंट हो सके। तो आई थिंक यहाँ पे लेयर होगा, आई थिंक लेयर है तो इसलिए पेंट नहीं हो रहा है, तो हमें लेयर ऑन करना होगा पेंट करने के लिए। आई डोंट नो पेंट क्यों नहीं हो रहा है, सो लेट्स सी। तो आई थिंक ये पेंट इसलिए नहीं हो रहा है क्योंकि यहाँ पे शायद से टेक्सचर मैप ऑन है, तो क्योंकि ऑलरेडी टेक्सचर मैप लोड है तो ऑफ कोर्स पेंट नहीं होगा। अगर मैं पेंट करूँगा अभी तो हो जाना चाहिए। तो आप देख सकते हो पेंट दोबारा से हो रहा है इस तरीके से, तो ये दोबारा पेंट हो गया। मैं थोड़ा साइड में आता हूँ और फिर ये कान को लाइक थोड़ा मैच कर देता हूँ और थोड़ा यहाँ पे पेंट कर दूंगा। मैं सिमेट्री भी ऑन कर सकता हूँ मेरा काम बचाने के लिए, यहाँ पे मैं यू नो इस तरीके से पेंट कर सकता हूँ। ठीक है, तो आप देख सकते हो थोड़ा सा लाइक थोड़ा पर्सपेक्टिव में आके हम थोड़ा सा यू नो इसकी टेक्सचर यहाँ पे ऐसे लगा सकते हैं थोड़ी बहुत। तो ऐसे ही करते करके ही मैंने यू नो ये टेक्सचर, इस तरीके का टेक्सचर मैंने अप्लाई करा है इस तरीके से, जो, जो कि काफ़ी बेसिक है, लेकिन आप देखोगे Subtance Painter में या मा-, अ, यू नो एंड रिजल्ट में वो काफ़ी अच्छा दिखता है। एंड देन सेम विथ ये मेटल भी है। अगर मैं मेटल देखता हूँ तो ये चेस्ट प्लेट में भी यू नो वही, अ, मैंने काम करा है। आप देख सकते हो काफ़ी कम है यहाँ पे चेस्ट प्लेट मेटल पे। अ, कुछ, अ, मैंने base material I think so मैंने कुछ स्मार्ट मटेरियल लिया है एंड then ये डर्ट you know उस पर अप्लाई किया है। जस्ट मुझे एक बेसिक लेवल का you know material चाहिए था यहाँ पे। और आप देख सकते हो यहाँ पे भी ये डिटेल है, ये सब कुछ लाइक Zbrush का ही डिटेल है। अगर मैं Zbrush ओपन करता हूँ तो स्क्रॉल ऑफ करता हूँ यहाँ पे, तो यहाँ का ही मैंने like detail normal map export किया है, ठीक है। और सेम विथ क्लॉथ का भी, क्लॉथ का भी आप डिटेल दे सकते हो, वही मैंने डिटेल एक्सपोर्ट किया है Subtance Painter में भी, ठीक है। और फिर बाकी के मैप्स मैंने बेक किए, जैसे पोजीशन you know direction sorry position हो गया, एंड then curvature है, पोजीशन है, वर्ल्ड स्पेस है वगैरह, ठीक है। और सेम विथ बेल्ट और हैंड्स भी मैंने पॉली पेंट किए थे Zbrush में, ठीक है। यहाँ पर ऐसे I think ये वर्जन में नहीं होगा हैंड का। और सबसे इम्पोर्टेंट फिर हमें एक्सपोर्ट कैसे करना है, आप देख सकते हो यहाँ पे नाम, जैसे मैंने माया में ली, लिया हुआ था नेम, यहाँ पर आप देख सकते हो वही जो ये जो मटेरियल के नाम है, तो आप देख सकते हो ये मटेरियल का नाम ये क्लॉथ है, तो वही क्लॉथ Subtance Painter में भी आप देख सकते हो। और अगर आप मेरा फोल्डर स्ट्रक्चर देखोगे तो मैं आपको कुछ दिखाता हूँ यहाँ पर। तो मैंने कुछ इस तरीके का फोल्डर स्ट्रक्चर बनाया, तो आप देख सकते हो यहाँ पे you know कुछ अर्नोल्ड के मुझे कुछ टेस्ट बनाने थे, आ, माया के फाइल्स है तो कैसे फाइल्स में रखता हूँ, फिर उसके अंदर O B J you know F B X इस तरीके से। एंड then कुछ मेगा स्कैन के अगर मैं कुछ मेगा स्कैन से ले रहा हूँ तो मैं इस मेगा स्कैन के फोल्डर में डाल दूँगा मार्मोसेट टूल बैग एम टी। तो जो भी मैं एक्सपोर्ट करता हूँ Subtance Painter का तो मार्मोसेट के मैप्स में मैं डाल देता हूँ। तो आप देख सकते हो मैप्स में भी अलग अलग फोल्डर मैंने बनाए हैं, जैसे Sergeant का है तो सिर्फ और सिर्फ Sergeant का होगा, क्योंकि अगर मैं सब कुछ एक ही फोल्डर में डाल दूंगा तो मुझे ना दिक्कत हो जाएगी ढूंढने के लिए। तो मुझे ऐसे फोल्डर बनाने में मदद होगी कि you know सिर्फ ये Sergeant में सिर्फ Sergeant का ही है, है ना। तो फिर उसके बाद टेबल, जो टर्न टेबल है हमारा, उसका भी you know यहाँ पर है। एंड then कुछ Zbrush के मैप्स हैं, कुछ चीज़ों में मैंने यूज़ किया है, वो मैं आगे के ट्यूटोरियल में बताऊँगा। राइफल का है तो मुझे दिक्कत नहीं होगी अगर मैंने you know ऐसे फोल्डर बना के you know maps के किए तो। और ये तो लाइक मार्मोसेट का सेटअप है, जैसे मार्मोसेट में मैं एफ बी एक्स रखता हूँ तो लाइक मैं you know माया में ओपन करता हूँ एंड then इन सबको मैं एक्सपोर्ट करता हूँ मार्मोसेट टूल बैग में। तो आप देख सकते हो इस फोल्डर में एफ बी एक्स एक फोल्डर है, आप देख सकते हो अलग अलग है। यहाँ पे grass, hand, wool, rifle, rock इस तरीके का, ठीक है। और फिर मैप्स है उसके, एंड then render images है जो आपने देखा होगा यूट्यूब में। एंड फिर रेफरेंस फोल्डर्स है मेरे पास, जो भी रेफरेंस मुझे रखना है। And then Substance Painter S P में रखता हूँ इस तरीके से, आप देख सकते हो एफ बी एक्स उसमें भी है।
मैप्स है उसके अंदर एक्चुअली मैप्स में मैंने कुछ रखा नहीं है, ये सब कुछ लाइक Zbrush के मैप्स है। अगर आप देखोगे तो लाइक Zbrush के मैप्स में सब्सटेंस फोल्डर में रखता हूँ और फिर सब्सटेंस फोल्डर के मैप्स में you know marmoset के इसमें रखता हूँ, ताकि अगर मैं कुछ चेंजेस करता हूँ Subtance Painter में और मैं एक्सपोर्ट करता हूँ तो मार्मोसेट का जो you know जहाँ से इमेज आ रहा है वो उसको रीलोड कर देता है। तो काफ़ी ये पाइपलाइन काफ़ी ईजी हो जाती है। मैं मैंने समझ लीजिए एक्सपोर्ट कर दिया तो इसका शॉर्टकट की है कंट्रोल शिफ्ट ई, तो मैंने इसको एक्सपोर्ट किया। समझ लीजिए ये फेस है सिर्फ कहाँ पे उसका जा रहा है, आप देख सकते हो यहाँ पे Sergeant, ये ऑलरेडी प्रोजेक्ट सेट था, तो लाइक एक बार आपने यहाँ पे you know output directory set कर दी तो बार बार वो यही सेट करेगा, ठीक है। और आप देख सकते हो यहाँ पे हमें लेना है मेटेलिक रफनेस, you know यहाँ पे P B R metallic roughness and then TIFF format eight bits, four K resolution और डायलेशन ट्रांसपेरेंट। डायलेशन ट्रांसपेरेंट काफ़ी you know important है। अगर मैंने आपको शायद से यूवी में बताया था कि कैसे हमें डिस्टेंस रखना है हर एक इसमें, तो ये डायलेशन होता है। समझ लीजिए ये हमारा यूवी है, यहाँ से दो पिक्सल होता है, ठीक है, मतलब दो पिक्सल थोड़ा सा बढ़ के आएगा। अगर आप ज़ीरो रखते हो Subtance Painter में, जो एक मिनट, जो यहाँ का अगर आप यहाँ पे ज़ीरो रखते हो तो वो कट टू कट लेगा उसका जो यूवी है, ठीक है। तो थोड़ा सा पिक्सल जो है हमें बढ़ाना है, लाइक दो पिक्सल रख सकते हो, दो या तीन पिक्सल डिपेंड करता है आपके यूवी मैप के अकॉर्डिंग, ठीक है। और फिर एक बार ये हो गया एंड देन जस्ट एक्सपोर्ट। तो जनरली मैं काम करता हूँ तो लाइक कुछ स्टेजेस में काम करता हूँ। फॉर एग्जांपल पहले के इसमें लाइक you know डर्ट नहीं थे लेफ्ट शूज़ में, तो लाइक मैंने ये सब चीज़ें लाइक बाद बाद में डाली है। जैसे ये थोड़ा ऑफ होने दो, ठीक है, ये समझ लीजिए ये है और और एक कोई डर्ट का है। तो इस तरीके से मैंने पहले ऐसे कुछ बनाया। मैंने आपको, आप देख सकते थे मेरे प्रीवियस रेंडर्स में जो मैंने Instagram पे पोस्ट किया था, ठीक है। तो उसमें आप देख सकते हो मैंने यहाँ पे ऐसे कुछ डर्ट्स वगैरह डाले नहीं थे, ठीक है। लेकिन लेकिन मुझे पता है कि ग्राउंड में भी डर्ट है, तो क्यों ना यहाँ पर भी डर्ट डाला जाए इस तरीके से। अभी देखते हैं कुछ और मेरे कुछ फाइल्स, जैसे मैं रिसेंड करता हूँ, राइफल कर देखता हूँ यहाँ पे। तो राइफल में एक्चुअली एक ही आ, क्या कहते हैं मटेरियल है, जैसे आपने you know देखा होगा, आप देख सकते हो एक ही मटेरियल मैंने वहाँ पर डाला था। और ये डर्ट का फैक्शन जो है, ये डर्ट का मटेरियल जो है, ये मैंने बाद में डाला था, जब you know and में मुझे पता चला कि नीचे से मुझे लाइक डर्ट डालना है, तो ये बेसिकली एक अलग सी फाइल मैंने इसको इसकी बनाई थी, ठीक है। और वही मैप मैंने इस मॉडल पर लगाया, ठीक है, इस माया के इसमें। तो आप देख सकते हो यहाँ पे मेटल है, वही वही आ, मैंने काम करा है जैसे है।
ठीक है। तो यहाँ पे बेसिक मटेरियल है, आप देख सकते हो। तो यहाँ पे ज़्यादा जूम नहीं कर सकता, लेकिन मैं इस तरीके का ऑटो सेव हो रहा है, ओके। तो आप देख सकते हो यहाँ पे कुछ ऐसे डार्क मैंने दिया हुआ है टेक्सचर्स, और you know अच्छी तरीके से लाइक बेक हुआ है, आप देख सकते हो। डिटेल भी काफ़ी अच्छी है यहाँ पे। इसमें नहीं दिखाई देगा, लेकिन अगर आप यहाँ से फोर के करते हो, यहाँ पे आके आप you know display set settings में यहाँ पे आप फोर के करोगे तो टेक्सचर सेट सेटिंग में तो आपको और अच्छा रिजल्ट दिखाई देगा। वो हम नेक्स्ट ट्यूटोरियल में देखेंगे, रेंडरिंग के ट्यूटोरियल में देखेंगे, नेक्स्ट ट्यूटोरियल में पार्ट फोर के। तो आप देख सकते हो बेसिक है यहाँ पे। और हम और भी रिसेंट फाइल्स देखेंगे। आई थिंक मैंने टेबल बनाया था, डिस्कार्ड, लेट्स सी। तो आप यहाँ पे देख सकते हो कुछ मटेरियल मैंने बनाए हैं यहाँ पे भी, काफ़ी सिंपल है, मैं ज़्यादा और ज़्यादा डीप में नहीं जाऊँगा। यहाँ पे बेसिक है, एक वुड है यहाँ पे इस तरीके का, और ये मटेरियल है। ये वाला चीज़ मैंने लाइक Zbrush में स्कल्प किया था। अगर मैं सब कुछ ऑफ करता हूँ, अगर आपको जानना है कि ये मैंने पेंट कैसे किया यहाँ पे, तो सिंपली मैंने यहाँ से लिया था कुछ मॉस ग्राउंड। आप देख सकते हो ये ग्राउंड टेक्सचर है इस तरीके का, ठीक है। आपको क्या करना है, जनरली आपको एक मटेरियल बनाना होगा यहाँ पे, तो काफ़ी बनाना काफ़ी सिंपल है। आप देख सकते हो यहाँ पे अगर आ, मैं ये मॉस ग्राउंड है, आप देख सकते हो यहाँ पे मॉस ग्राउंड लिखा हुआ है, ठीक है। तो मैं सिर्फ इसको ही ऑफ करता हूँ, सबको ऑफ कर देता हूँ, सिर्फ मॉस ग्राउंड को ऑन कर देता हूँ, ठीक है। तो अगर मैं इसको ब्लैक मास्क करता हूँ, ओ सॉरी वाइट मास्क करता हूँ, तो आप देख देखोगे वही मटेरियल है जो हमने यहाँ पे, सॉरी ये नहीं है, ये वाला मटेरियल ही है, ठीक है। तो मैंने क्या किया, इसको सबको पकड़ के लाइक हमें चाहिए अल्बिडो, एओ, डिस्प्लेसमेंट मैप नहीं चाहिए हमें, नॉर्मल मैप और रफनेस। क्लिक और ड्रैग करना है हमें यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे हमें पूछेगा कि ये क्या है, ये अनडिफाइंड है, तो लाइक हाँ क्योंकि ये टेक्सचर है तो सबको हमें लाइक टेक्सचर सेलेक्ट करना होगा। और you know क्योंकि ये टर्न टेबल में है तो हम यहाँ पे you know इस प्रोजेक्ट में सेव कर सकते हैं, इंपोर्ट कर सकते हैं, ठीक है। ये आप देख सकते हो यहाँ पे एक मटेरियल आ गया, सॉरी मैप्स आ गए, ठीक है। एंड then आप एक फिल लेयर लेके, ठीक है, मैं इसको ऑफ कर दूंगा, एक मैं नया बनाता हूँ, यही यही चीज़ बनाता हूँ मैं। तो बस आपको यहाँ पे प्रॉपर्टीज़ में आना है और इसके बेस कलर में आप देख सकते हो, इसके बेस कलर में आपको बेस कलर डालना है। आ, ये क्या है, आई थिंक ये एओ है, तो आपको एओ मैप भी लेना है। अगर आपको नहीं पता है एओ कैसे आता है, आपको बस टेक्सचर सेट में आके यहाँ पे प्लस सिलेक्ट करके आपको यहाँ पे एओ ऑक्लूजन आएगा आपको यहाँ पे, कहाँ गया, यहाँ पर आपको नहीं दिखाई देगा क्योंकि ऑलरेडी मैंने लिया हुआ है, तो लाइक एम्बिएंट ऑक्लूजन ऑलरेडी है इसमें, तो यहाँ पर आपको एम्बिएंट ऑक्लूजन दिखाई देगा जो यहाँ पर है, ठीक है। तो आपको जस्ट यहाँ पे आके ये ऐसे ऑफ रहेगा इस तरीके का। थोड़ा सा मैं इसको ऊपर ले लेता हूँ, ये ऐसे ऑफ रहेगा, आपको इसको ऑन करना है तो ये ऑन हो जाएगा। आपको क्लिक और ड्रैग करना है यहाँ पे। रफनेस सॉरी नॉर्मल मैप को भी लेना है, नॉर्मल मैप में डालना है और इसको भी आप रफनेस में डाल दोगे तो इस तरीके का आएगा, राइट। फिर इसके बाद आप लाइक ब्लैक मास्क यूज़ करके आप यहाँ पे पेंट कर सकते हो, जो भी ब्रश लेकर, थोड़ा सॉफ्ट ब्रश लेकर, सीमेंट ब्रश लेकर आप यू नो इस तरीके का पेंट कर सकते हो। आप थोड़ा लाइक थोड़ा और अच्छा ब्रश भी ले सकते हो दिखाने के लिए, थोड़ा और you know इस तरीके का। ऐसे लाइक मैंने दो तीन मटेरियल लेके ऐसा ही मैंने लाइक पेंट किया है। तो अगर मैं इसको अभी डिलीट करता हूँ और इन सबको ऑन करता हूँ, सॉरी, तो ये कुछ इस तरीके का आपको दिखाई देगा। मैं इसको अंडू कर देता हूँ क्योंकि ये मैंने वाइट कर दिया था, सॉरी। ठीक है, तो इस तरीके का है। पहले कुछ एसफॉल्ट आई थिंक मैंने मटेरियल लिया था, उसके बाद डर्ट एंड देन कुछ फिल लेयर आप देख सकते हो। ये थोड़ी सी शाइनी मटेरियल है, ठीक है, बेसिक कलर है, ये एक बेस कलर है और थोड़ी रफनेस मैंने इसकी थोड़ी पॉइंट थ्री में कर दी एंड देन मैंने सिर्फ इसी जगह पे मैंने पेंट कर दिया और बाकी का लाइक बैकग्राउंड है, ठीक है। फिर उसके ऊपर और एक अलग मटेरियल है जो कि you know यहीं से लिया हुआ है, आई थिंक पता नहीं like asphalt rough I think so, ये एक मटेरियल बनाया था मैंने और ग्राउंड का ये वाला मटेरियल बनाया था, ठीक है। तो ऐसे दो तीन मटेरियल्स आप you know mega scan से ले सकते हो एंड देन मैप्स लेके आप यहाँ पे एक मटेरियल भी बना सकते हो और फिर आप यहाँ पे पेंट कर सकते हो। तो आई आई होप आपको आइडिया आ गया होगा। और ये कुछ डिटेल्स है मैं जो मैंने Zbrush में बनाए थे, जो कि मैंने नॉर्मल मैप में बेक कर दिए थे, ठीक है। तो कुछ Zbrush के डिटेल्स अगर मैं आपको ऑफ करके दिखाऊँ, यहाँ पे सब कुछ ऑफ, तो कुछ Zbrush के मैंने ऐसा कुछ स्कल्प्ट किया था और वही मैप्स आप देख सकते हो, वो स्ट्रोक भी आप देख सकते हो Zbrush के, ठीक है। तो वही चीज़ मैंने यूज़ किया है Zbrush का नॉर्मल मैप और फिर उसको बेक करने के बाद ये सारे मैप्स ऐसे मैंने पेंट कर दिए। और ये ध्यान रखना कि हमेशा जब भी आप एक्सपोर्ट करते हो तो एक ही प्रोजेक्ट में रखना, यानी एक ही फोल्डर में रखना, जैसे मैंने आपको बताया था। एक बार फिर से मैं आपको बता देता हूँ। तो जैसे ये प्रोजेक्ट है, मैंने मार्मोसेट टूल बैग में मैप्स में, और जैसे टेबल है ये, तो सिर्फ टेबल में ही मैंने एक्सपोर्ट किया, आप देख सकते हो सिर्फ टेबल में ही, यानी ये टर्न टेबल जो है इस टेबल में ही मैंने एक्सपोर्ट किया, आप देख सकते हो ये सारे मैप्स है उसके। तो मान लीजिए आपको कुछ चेंजेस करना है, तो आप यहाँ पे कुछ चेंजेस करने के बाद आप फिर से एक्सपोर्ट करोगे तो वो मार्मोसेट जो है अपडेट कर देगा, जो कि मैं आपको अगले यू नो रेंडरिंग ट्यूटोरियल में आपको बताऊंगा, ठीक है। सो आई होप आपको मेरा जो पाइपलाइन है या प्रोसीजर कह सकते हैं काम करने का, वो आपको थोड़ा बहुत आइडिया आ गया होगा।
तो और आई होप आपको इस ट्यूटोरियल में काफ़ी कुछ सीखने मिला होगा। सो गाइस, अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए इस वीडियो को, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ और सब्सक्राइब कीजिए अगर आप इस चैनल पर नए हैं। Till then bye guys.